11 एक्टूबर साल 1970 अमेरिका के एक स्टेट मिसी सिप्पी में एक 42 वर्सिय व्यक्ती चार्ल्स हिक्सन और 11 साल का लड़का कैल्विन पारकर ये दोनों एक शिप याड में काम करते थे दिन भर काम करने के बाद इन दोनों ने सोचा कि चलो आज मचलियां पकड़ते हैं चार्ल्स और कैल्विन ये दोनों पास का गोला नदी के किनारे पहुँचते हैं और फिसिंग करने लगते हैं फिसिंग करते करते इनने वहां अंधेरा हो चुका था चारों और बहुत शांती थी चार्ल्स और केल्विन दोनों मस्ती के साथ एक दूसरे के काम के बारे में और अपनी अपनी फैमली के बारे में बाते कर रहे थे और फिसिंग किये जा रहे थे ये दोनों अभी इस बात से अंजान थे कि इनके साथ कुछ ऐसा होने वाला है जो इनके जीवन को हमेशा के लिए बदल कर रखतेगा कैल्विन और चार्ल्स ने एक बड़ी UFO को देखा जिसमें से ब्लू कलर की लाइट निकल रही थी वो UFO इन दोनों के पास आकर नदी के ऊपर मढराने लगती है ये UFO करीब 40 फीट लंबी और 10 फीट उची थी इस UFO में से अजीब तरह के तीन डरावने प्राड़ी बाहर निकल कराते हैं जिनकी बड़ी बड़ी आँखे थी इन अजीब तरह के प्राड़ीों को देखकर चाल्स और केलविन की धर के मारे हालत खराब होने लगी जैसे जैसे वो डरावने जीव इन दोनों के पास आ रहे थे वैसे वैसे चाल्स और केलविन का शरीर पैरलाइजड होता जा रहा था वह अपनी बोड़ी पर से कंट्रो यूएफो में ले गए और यहां से कहानी शुरू होती है एक डरावने और रूख अपा देने वाले सफर की उस यूएफो में चार्ल्स और केलविन ने जो अनभव किया वैसा अनभव आप सपने में भी नहीं करना चाहोगे नमस्कार दोस्तों मैं उस शाम तोंबर स्वागत करना पैस फीडियो में वो डरावने जीव पांच फीट तक लंबे थे उनका सिर्फ डारेक्ट कंदे से जोड़ा हुआ था उनके चेहनों पर जुर्रियां पड़ी हुई थी उनका चेहरा अजीब सा था उनकी बड़ी बड़ी आँखों को देखने में ऐसा लग रहा था कि उनमें दया नाम की कोई चीज है ही नहीं उनके हाथों की जगह पर पंजे थे जिनमें बड़े बड़े नाखून थे उन डरावने जीवों को देखकर चाल्स और केल्विन का सरीर डर की वज़े से लकवा ग्रस्त हो चुका था लेकिन बाद में उन्हें रियलाइज हुआ क कि उनका सरीर डर की वज़े से लकवा ग्रस्त नहीं हुआ बलकि उन जीवों ने उनके शरीर पर कुछ ऐसा कर दिया था जिससे वो अपने सरीर से कंट्रॉल खो बैठे और पैरलाइजड हो गए जब वो एलियन जीव चाल्स और केल्विन को अपने साथ यूएफो में ले जा रहे थे तो चाल्स और केल्विन को ऐसा लग रहा था कि उनके शरीर में कोई वजन है ही नहीं वो अपने आपको वेटलेस फील कर रहे थे और उन्हें ऐसा लग रहा था कि उनका दिमाग उनकी बोडी से बाहर निकल कर अलग हो चुका है उन जीवों ने चाल्स और केल् परति रोष्णी को देखा जिसको देखकर वो बिलकुल अंधासा हो गया चाल्स ने अपनी आँखें बंद की और भगवान से प्रात्ना करने लगा कि कास ये एक सपना हो और उसकी आँखें जल्दी खुलें लेकिन ये कोई सपना नहीं बलकि हकीकत थी ये एक नाइट मेर थ तेज सफेद रोष्णी हो रखी है ऐसा लग रहा था कि वो तेज रोष्णी कमरे की दीवारों से निकल कर आ रही है उस तेज रोष्णी में जैसे ही केलविन की आँखों ने देखना एड़जस्ट किया तो उसने देखा कि वो उस कमरे में अकेला नहीं है बलकि उसके सामन एक female alien खड़ी हुई है और वो उन दूसरे alien जीवों से थोड़ी अलग है वो देखने में थोड़ी इंसानों की तरह लग रही थी जिसकी बड़ी बड़ी आँखें थी वो टेलीपैथी के द्वारा बात कर सकते थे और उसने केल्विन से टेलीपैथी के द्वारा कहा कि वो सुरच्छित है लेकिन केल्विन को बहुत ज़्यादा डर लग रहा था तो उस female alien ने केल्विन से कहा कि डरो मत मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुँचाने वाली उस female alien ने केल्विन के मुँ को खुला और अपने बड़े बड़े नाखुनों वाली उंगली उसके मुँ में गोसाई और उस उंगली को उसके गले से होते हुए उसे मोड कर उसकी नाख तक पहुचाया केल्विन को बहुत दर्द हो रहा था वो जोर जोर से चिला रहा था फिर उस female alien ने कहा कि डरो मत और उसने उसकी नाख से कुछ चीज बाहर निकाली उधर दूसरे कमरे में वो alien जीव चारल्स हिक्सन के उपर भी कुछ इसी तरह का experiment कर रहे थे तीन alien जीव उसके पास खड़े थे जो अपने नाखुनों वाले पंजों से उसकी body को examine कर रहे थे वो जीव आपस में टेलीपैथी के द्वारा बात तो कर रहे थे लेकिन वो चारल्स को कोई सांतोना नहीं दे रहे थे वो उसके दिमाग की जाच कर रहे थे उसके साथ चीड फाड कर रहे थे वो ने ऐसा करने से रोकना चाता था लेकिन वो paralyzed था तो वो कुछ भी नहीं कर सकता था फिर उसने देखा कि एक metal का football size object उसके उपर आ चुका है जो कि उसके शरीर को उपर से नीचे तक scan कर रहा है कैल्विन और चारल्स देख पा रहे थे कि जिस craft में वो मौझूद है वो अपने आप में एक जिन्दा चीज की तरह है जो एक ऐसी machine है जो उनके शरीर को control किये हुए है इधर कैल्विन एक female alien के द्वारा examine किया जा रहा था तबी उसे ऐसा लगने लगा कि अब वो मरने वाला है उसकी चेतना जाने लगी और उसके दिमाग में अलग अलग तस्वीरें फ्लैस होने लगी और उन तस्वीरों में वो हजारा लोगों के डरे हुए चेरों को देख रहा था और जो आखरी तस्वीर उसके दिमाग में फ्लैस हुई वो थी उस एलियन की बड़ी बड़ी आँखें जो कि कैल्विन से कुछ जरूरी बात कहना चाती थी लेकिन कैल्विन कुछ भी समझ नहीं पा रहा था और तबी चारों और अंधेरा चा जाता है चार्विन की आँखें खुलती हैं वो दोनों अपने आपको उसी नदी के किनारे पर अजीब और गरीब हालत में पाते हैं वो UFO जा चुका था उन्हें लगा कि उस UFO में उन्हें कई घंटे गुजर चुके हैं लेकिन अभी तक महच 20 मिनट का ही समय गुजरा था चार्विन ने इस घटना के बारे में तुरंट एर फोर्स को बताया एरफोर्स ने उन्हें बोला कि उन्हें पुलिस में इस घटना की रिपोर्ट दर्ज करानी चाहिए एरफोर्स इस तरह के केसेज को हैंडल नहीं कर दी चाल्स और केल्विन तुरंथ पुलिस इस्टेशन में जाकर अधिकारियों को इस घटना के बारे में सब कुछ बताते हैं पुलिस ओफिसर्स को चाल्स और केल्विन की ये बातें अजीब लग रही थी लेकिन उनकी आवाज में जो डर था वो उन पुलिस अधिकारियों को जैनुन लग रहा था तो पुलिस ने कैल्विन और चार्ल्स को टेस्ट करने की सूची कि कहीं ये जूट तो नहीं बोल रहे पुलिस ने केलविन और चाल्स को उस रूम में अकेला छोड़ दिया पुलिस ये देखना चाती थी कि अकेले में ये दोनों किस तरह से बात करते हैं चाल्स और केलविन इस बात से अंजान थे कि उनकी बातें रिकॉर्ड की जा रही है और उन पर नजर रही जा रही है जब उनकी आपसी बातशीत की रिकॉर्डिंग पुलिस ने सुनी तो उन्हें पता चला कि वो सच बोल रहे थे सच में उनके साथ एक ऐसी डरावनी घटना घटी थी जिसने उन्हें अंदर तक जगजोर दिया था पुलिस ने इस घटना की चांद बीन की तो कई लोगों ने उन्हें बताया कि पासका गोला नदी पर रात मैं कुछ अजीब सी घटना घटी थी उन्होंने नदी के उपर अजीब तरह की लाइटें चलते हुए देखी कई लोगों ने बताया कि उन्होंने एक बड़ा सा क्राफ्ट नदी के ऊपर उड़ते हुए देखा जिसमें से ब्लू लाइट निकल रही थी देखते ही देखते ही ये घटना वाइरल हो गई और सुर्खियों में आ गई मीडिया और यूफो लोजिस्ट वहां आकर उस जगे का जैजा लेने लगे चारल्स और केल्विन लोगों के बीच फेमस हो गए वो सच बोल रहे थे या जूट बोल रहे थे इसके बारे में पता लगाने के लिए चारल्स और केल्विन का कई बार लाई डिटेक्टर टेस्ट किया गया और उन्होंने हरे एक लाई डिटेक्टर टेस्ट को पास कर लिया चारल्स और केल्विन लोगों को बताते कि कैसे एलियन्स ने उनका अपरड किया था दोस्तो पासका गोला इवेंट एलियन एब्डेक्शन की कोई एकलोती घटना नहीं थी इससे पहले भी एलियन्स द्वारा अपरड की कई घटनाएं सामने आई थी जिनमें लोगों ने दावा किया था कि एलियन्स ने उनका अपरड किया था ऐसा ही एक फेमस केस साल 1961 में हुआ था जिसमें बेटी और बार्णी हिल ने दावा किया था कि छोटे कद के जीव जो ग्रे कलर के थे और उनकी आँखें बड़ी थी वो एलियन्स जीव उनका अपरड करके उन्हें एक बड़ी सी स्पेस सिप में ले गए जहां पर एलियन्स ने उनके उपर परिछड किया साल 1975 में ऐसी ही एक घटना ट्रेविस वॉल्टन के साथ घटी ट्रेविस वॉल्टन ने बताया कि वो अपने दोस्तों के साथ जंगल में घूमने गया था वहां पर एलियन्स ने उसका अपरड किया और वो पांच दिनों तक गायब रहा था ट्रेविस के दोस्तों ने उसे जंगल में चारों ओर ढूंडा और पुलिस में उसकी गुमशोदा की रिपोर्ट भी धर्च कराई जब पांच दिनों के बाद ट्रेविस वॉल्टन वापस आया तो उसने बताया कि कुछ अजीब तरह के जीव उसको उठा कर ले गई थे जिनों ने उसके उपर परिछड किये ऐसे ही और भी famous incident थे जिनमें लोगों ने alien abduction का जिकर किया था बाद में लोगों ने अपने अपने incidents के बारे में किताबे लिखी और वो सभी किताबें best seller रही और उन घटनाओं के उपर कई movie भी बनाई गई हर एक घटना में लोगों ने लगबग एक जैसी चीजों का जिक्र किया जैसे कि अपरड के दोरान उनकी बोड़ी का पैरलाइज हो जाना, छोटी हाइट वाले और बड़ी बड़ी आँखों वाले जीवों दोरा उनका अपरड करना और एलियन्स के दोरा उनकी बोड़ी पर परिछड करना, बाद में चार्ल सेक्सन ने भी अपने इस इंसिडेंट के बारे में किताब लिखी, पासका गोला इवेंट एक ऐसा इवेंट था जिसमें दो लोग इसके गवा थे और कई लोगों ने उस दिन यूफो को देखने का दावा किया था, लेकिन सवाल ये आता ह कि इस एलियन अपरड की घटना में आखिर कितनी सचाई है, चलिए कुछ साइकलोजिकल एक्स्प्लेनेशन्स के द्वारा इस घटना की सत्यता को जानने की कोसिस करते हैं, हिपनोगोजिक हैलिसनेशन्स से एक ऐसा एक्सपिरियन्स होता है, जिसमें लोगों को ऐसा लगता है कि वो जो भी देख रहे हैं, वो सच है, हिपनोगोजिक हैलिसनेशन्स की ये अवस्ता तब आती है जब बोड़ी सोने और जागने के बीच में होती है, मतलब उस दोरान ना तो हम सोए होते हैं और ना ही जागे होते हैं, हिपनोगोजिक हैलिसनेशन्स सपनों से बिलकु सुनाई देती हैं इस दोरान हमारी बोड़ी सोने की कोशिस करती है इस वज़े से हमारा दिमाग बोड़ी के अलगलग पार्ट्स के फंसन्स को बंद कर देता है जिससे हमें ऐसा फील होता है कि हमारी बोड़ी पैरलाइजड हो चुकी है इस घटना को स्लीप पैरालेसिस बोल जरूरी है क्योंकि जब हम सपने देखते हैं तो सपने में हम दोड़ते भी हैं और अपने हाथ बैर भी चलाते हैं अब सपनों के दोरान हम सच में ही कोई मुमेंट ना करने लगें और अपने सरीर को चोट पहुंचा लें इस वज़े से हमारा दिमाग पहले ही बोडी के जाग जाओ तो आपको ऐसा मैसूस होगा कि आपके हाथ पैर काम करना बंद कर चुके हैं लेकिन थोड़ी ही देर में सब कुछ नॉर्मल हो जाता है इसी को स्लीप पैरलेसिस बोला जाता है हो सकता है कि चाल्स और केल्विन ने कोई हिपनोगोजिक हैलूसनेशन देखा हो जिसमें उन्हें लगा हो कि एलियंस ने उनका अपरड किया है जैसा कि मैंने अभी बताया कि हिपनोगोजिक हैलूसनेशन में हम जो भी देखते हैं वो हमें सच लगता है ऐसा लगता है कि वो एक्सपीरियंस हमने सच में किया है शायद इसी वज़े से चाल्स और केल्विन लाइ डिटेक्टर टेस्ट को पास कर गए क्योंकि जूट तो वो बोली नहीं रहे थे और वो जिस सच का जिकर कर रहे थे वो उनके दिमाग की ही एक उपज रही होगी उन दिनों में एलियन एबडक्शन की कहानिया बहुत ज़्यादा प्रचलेत हो रही थी तो चाल्स और कैल्विन भी हिपनोगोजिक हल्यूसनेशन के द्वारा ऐसी ही एक कहानी का शिकार बन गए होंगे लेकिन यहाँ पर एक सवाल आता है कि चाल्स और कैल्विन दोनों को एक साथ एक जैसा हल्यूसनेशन कैसे हो सकता है तो इस कहानी में एक लूप होल है जब चाल्स और कैल् केलविन ने वहां बताया कि वो पूरी घटना के दोरान सोया हुआ था बाद मां उसकी मेमोरी वापस आई तब उसे याद आया कि उसके साथ क्या हुआ था दरसल हमारे दिमाग की फितरत ये होती है कि जब हम किसी स्टोरी को बार बार सुनते हैं तो हमें ऐसा लगने लगता ह कि वो घटना हमारे साथ घटी होगी अब भले ही वो घटना हमारे साथ घटी हो या ना घटी हो तो हो सकता है कि चार्ल्स ने हिपनाव गोजिक हैलूसिनेशन देखा हो जिसके बारे में उसने बार बार केलविन को बताया हो जिसके बाद के दिमाग को लगा हो कि उसके साथ भी ऐसा ही कुछ हुआ था after all केलविन था तो एक 19 साल का लड़का ही लेकिन उन दावों का क्या जिनके बारे में लोगों ने बताया कि उन्होंने एक UFO देखा था जिसमें से ब्लू लाइट निकल रही थी तो इस केस में लोगों ने ज़्यादा तर दावित तब किये जब मीडिया इस केस को कवर कर चुकी थी अब सच क्या है ये कोई नहीं जानता ये तो केवल एक hypothetical explanation था कि उनके साथ क्या हुआ होगा क्योंकि इस घटना से सम्मंदित कई facts ऐसे भी हैं जो अभी भी एक पहेली बने हुए हैं लेकिन ये बात सच है कि जो लोग hypnogogic hallucination का शिकार होते हैं उस दोरान वो जो भी ट्रॉमा देखते हैं और जो भी दर्द फील करते हैं वो उन्हें एकदम real लगता है दोस्तो आपको स्क्रीन पर एक वीडियो दिखाई दे रही होगी जिसमां मैंने time travel के एक ऐसे ही अजीबो गरीब केस का जिकर किया है वीडियो पर क्लिक कीजे मैं आपको वही मिलता हूँ